बारे में बात करेंगे। और यूजुअली जब हम पेनी शेयर्स के बारे में डिस्कस करते हैं तो आप लोगों के माइंड में ऐसे कई सारे पेनी शेयर्स के नाम आएंगे जो एक टाइम पे पेनी शेयर्स थे लेकिन आज के टाइम में वो multibagger stocks हैं। और अगर कोई ऐसे शेयर का नाम मालूम है तो उसको कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं, और अगर आपका कमेंट अच्छा लगता है तो मैं भी आपके कमेंट को लाइक जरूर करूंगा। लेकिन पेनी शेयर्स के मामले में आपको यह भी समझना पड़ेगा कि हजार दो हजार शेयर्स में एक दो शेयर्स ही मल्टीबैगर बनते हैं। यूजुअली ऐसे मल्टीबैगर पेनी शेयर्स की क्वालिटी क्या होती है, वो फंडामेंटली स्ट्रांग होते हैं, बैलेंस शीट स्टेबल होता है, लो डेट होता है, कैश रिच होते हैं और ऐसे इंडस्ट्री में काम करते हैं जिसका फ्यूचर में स्कोप होता है। और मान लीजिए अगर आपने ऐसे कंपनीज फिल्टर आउट करके चुन भी लिए तो उसके बाद भी penny shares are subjected to a lot of conditions, जैसे कि इन्वेस्टर सेंटिमेंट, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि स्टॉक अच्छा होता है लेकिन इन्वेस्टर सेंटिमेंट उसकी तरफ नेगेटिव होता है और वो सालों तक नेगेटिव होता है। और ऐसे पेनी शेयर्स बहुत ही छोटे कंपनीज होते हैं, तो इसीलिए ऑपरेटर्स ऐसे स्टॉक को इजीली मैनिपुलेट कर सकते हैं, जहां पर वो लगातार इसमें अपर सर्किट लगवा सकते हैं या लोअर सर्किट लगवा सकते हैं। या कुछ ऑपरेटर्स के एजेंडा में यह भी होता है कि वो सालों तक ऐसे स्टॉक्स को बढ़ने नहीं देते हैं, उसमें सेलिंग प्रेशर क्रिएट करके रखते हैं। या किसी ऑपरेटर का एजेंडा यह भी हो सकता है कि वो सालों तक इस स्टॉक को लो क्वालिटी फंडामेंटल स्टॉक होने के बावजूद भी गिरने नहीं देते हैं। और इसीलिए जब भी आप किसी पेनी शेयर को चूज करते हैं तो वहां पर रूल नंबर वन यही होता है कि आप अच्छे क्वालिटी वाले पेनी शेयर्स चूज करें। जैसा कि मैंने बताया था, फंडामेंटल्स और बैलेंस शीट क्लीन होने चाहिए, कंपनी का डेट लो होना चाहिए, कैश रिच होना चाहिए और उसके साथ साथ जिस इंडस्ट्री में वो काम करता है उसमें फ्यूचर में स्कोप होना चाहिए। और इन सारे प्रिकॉशंस लेने के बाद भी पेनी शेयर्स में उतना ही पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए जो अगर जीरो भी हो जाए तो आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए या आपके फाइनेंशियल्स के ऊपर किसी भी तरीके का प्रेशर या किसी भी तरीके का स्ट्रेस नहीं पड़ना चाहिए। और यूजुअली पेनी शेयर्स में इन्वेस्ट करने का बेस्ट स्ट्रेटेजी होता है इन्वेस्ट एंड फॉरगेट, यानी एक छोटा सा अमाउंट जो जीरो भी हो जाए तो आपको रिग्रेट नहीं होगा, उतना पैसा इन्वेस्ट करके आप उसको भूल जाइए। और किसी भी हालत में प्रॉफिट या लॉस में आपको स्ट्रैटेजी चेंज नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत बार क्या होता है प्रॉफिट्स होते ही लोग इस पे पॉजिटिव हो जाते हैं और, और ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं, जो कि बहुत ही रिस्की साबित हो सकता है। और कुछ लोग ऐसे स्टॉक्स में लॉस देखते ही इन स्टॉक्स को बेच देते हैं और लॉस बुक कर लेते हैं, और यही शेयर अगर फ्यूचर में जाके मल्टी बैगर बनता है तो तब उनको बहुत ज्यादा रिग्रेट भी होता है। और इसीलिए यहाँ पर इन्वेस्ट एंड फॉरगेट स्ट्रैटेजी में एक छोटा सा अमाउंट इन्वेस्ट करना है, लॉन्ग टर्म के लिए भूल जाना है और किसी भी हालत में प्रॉफिट हो या लॉस हो उसमें स्ट्रैटेजी चेंज नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी आपने रिस्क एक्सेप्ट कर लिया है कि अगर जीरो भी हो जाएगा पैसा तो आपको रिग्रेट नहीं होगा। तो ये रिस्क एक्सेप्ट करने के बाद it doesn't make sense to change your strategy. और उसके साथ एक और बात यह भी है कि जब भी हम पेनी शेयर्स के बारे में बात करते हैं तो लोगों को यही लगता है कि पेनी शेयर्स यानी एक रुपए का शेयर, दो रुपए का शेयर, पांच रुपए का शेयर, ऐसे लो कॉस्ट का जो शेयर होता है वो पेनी शेयर्स होता है, ऐसे लोग मानते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यूजुअली ये जो छोटे मार्केट कैप वाली कंपनीज होती है उनके शेयर्स को पेनी शेयर्स बुलाया जाता है। अगर किसी कंपनी का मार्केट कैप 1000 करोड़ है या 2000 करोड़ है तो ऐसे कंपनी के जो शेयर्स होते हैं उसको पेनी शेयर्स आप बुला सकते हैं। और इस कंफ्यूजन का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है येस बैंक, क्योंकि येस बैंक का जो शेयर प्राइस है वो 12 या 13 रुपीस के आसपास है, जिसको देख के लोग सोचते हैं कि ये पेनी शेयर है। लेकिन अगर आप उसके मार्केट कैप देखेंगे तो उसका मार्केट कैप अराउंड 32,696 करोड़ के आसपास है, जिससे ये कंपनी एक मिड कैप कंपनी बनता है, ना बल्कि एक पेनी कंपनी। और सेम केस वोडाफोन आइडिया के साथ भी है। वोडाफोन आइडिया का शेयर 10 टू 11 रुपीस के आसपास है, लेकिन उसका मार्केट कैप 31,177 करोड़ के आसपास है, यानी ये भी एक मिड कैप कंपनी है। और इसीलिए कोई शेयर पेनी शेयर है या नहीं उसको जानने के लिए आपको स्टॉक का प्राइस नहीं देखना है, बल्कि उसका मार्केट कैप देखना है। तो चलिए अभी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और अभी तक जो हमने डिस्कशन किया पेनी शेयर्स को कैसे चूज करते हैं या उसके पीछे का लॉजिक क्या होता है, उसी लॉजिक को इस्तेमाल करके मैंने एक पेनी शेयर को पिक किया है जिसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन डिस्कशन को आगे बढ़ाने से पहले StockMarket के रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर ले। हमारे टेलीग्राम चैनल का आईडी है एसिंक ऑफिशियल और उसका ज्वाइनिंग लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और उसके साथ साथ स्टॉक्स को बाय करने के लिए या सेल करने के लिए आपके पास डीमैट अकाउंट होना जरूरी होता है, तो इसीलिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंडिया के टॉप 3 डिस्काउंट ब्रोकर्स का लिंक दिया है, जहां से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और फ्री में बहुत सारे बेनिफिट्स भी पा सकते हैं। और बेनिफिट्स के बारे में जानने के लिए और डीमैट अकाउंट ओपन करने के रिलेटेड doubts के लिए आप हमारे व्हाट्सएप चैट सपोर्ट नंबर पे भी मैसेज कर सकते हैं और वहां से हेल्प ले सकते हैं। एंड फाइनली ऐसे क्वालिटी रिसर्च बनाने के लिए हमारी टीम जो मेहनत करती है उसके बदले में अगर आप मुझे और मेरी टीम को अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो ये जो वीडियो के ऊपर लाइक बटन है इसके ऊपर क्लिक करके आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए अभी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं उस स्टॉक के बारे में, और उस स्टॉक का नाम है मनाली पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड। और ये कंपनी एक केमिकल कंपनी है जो अलग अलग इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल्स बनाता है और ये कंपनी स्पेशलाइज्ड है कुछ केमिकल्स के मैन्युफैक्चरिंग में, जैसे कि propylene glycol, polyether polyol, propylene oxide, polyols और इसके रिलेटेड सब्सटेंसेस के लिए। और इंडिया में ये अकेला कंपनी है जो प्रोपिलीन ग्लाइकोल बनाता है और इंडिया में ये कंपनी प्रोपिलीन ऑक्साइड का फर्स्ट एंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर भी है। और ये कंपनी ना अलग अलग केमिकल्स को यूज करके अलग अलग इंडस्ट्रीज के लिए रॉ मटेरियल्स भी बनाता है, जैसे कि अप्लायंसेस एंड थर्मोवेयर, जहां पर ये इंसुलेशन मटेरियल्स और इंसुलेशन केमिकल्स प्रोवाइड करता है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में ये सीटिंग मटेरियल्स प्रोवाइड करता है, यानी सीट्स बनाने के लिए जो मटेरियल चाहिए होता है ये कंपनी वो भी सप्लाई करता है। और स्टीयरिंग व्हील्स पे, यानी गाड़ियों का जो व्हील होता है, स्टीयरिंग व्हील होता है, उसके ऊपर जो स्किन फॉर्मुलेशन होता है जो सेफ्टी एंड ग्रिप इंश्योर करता है, वो मटेरियल भी ये कंपनी प्रोवाइड करता है। और ये कंपनी एनवीएच सिस्टम मटेरियल्स भी प्रोवाइड करता है, जिसको गाड़ियों में वाइब्रेशंस रिड्यूस करने के लिए और व्हीकल कैबिन को सील करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, जिससे व्हीकल्स में सपोर्ट भी बढ़ता है और उसके साथ साथ नॉइज और डस्ट भी रिड्यूस होता है। और उसके साथ साथ ये बेडिंग और फर्नीचर इंडस्ट्री के लिए भी रॉ मटेरियल सप्लाई करता है, जैसे कि बेड्स बनाने में जो विस्को इलास्टिक फोम यूज की जाती है ये कंपनी उसको सप्लाई करता है। फर्नीचर्स में सोफा बनाने के लिए या कुशन सीट्स बनाने के लिए जो मटेरियल्स यूज की जाती है ये कंपनी उसको भी सप्लाई करता है। और उसके साथ साथ ये कंस्ट्रक्शन रिलेटेड केमिकल मटेरियल्स भी बनाता है जिसको वाटर प्रूफिंग और सरफेस प्रोटेक्शन में इस्तेमाल की जाती है। ये कंपनी जो मटेरियल्स बनाता है और केमिकल्स प्रोड्यूस करता है उसको फूड फ्रेगनेंस और फार्मा इंडस्ट्री में भी यूज किया जाता है। और उसके साथ साथ ये कंपनी फुटवेयर इंडस्ट्री में अलग अलग ड्यूरेबिलिटी के और रेजिलिएंट के मटेरियल्स भी सप्लाई करता है जिसको स्लिपर्स, शूज और सैंडल्स बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। और ये कंपनी इंसुलेशन सिस्टम्स बनाता है जिसको बिल्डिंग के पैनल्स को इंसुलेशन करने के लिए, पाइप्स इंसुलेशन करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। मनाली पेट्रोकेमिकल्स अकेला मैन्युफैक्चरर है जिसने विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर को रॉकेट इंसुलेशन मटेरियल सप्लाई किया था। इंसुलेशन के बाद ये कंपनी सॉल्वेंट्स भी बनाता है जो एक तरीके का केमिकल इंटरमीडिएट्स होते हैं जिसको पेंट्स एंड वार्निश इंडस्ट्री में इस्तेमाल की जाती है। और उसके बाद ये कंपनी कास्ट एलास्टोमर्स मटेरियल्स भी बनाता है जो एक टाइप के सिंथेटिक रबर टाइप मटेरियल होते हैं जिसको रबर के बदले इस्तेमाल की जाती है। और उसके बाद ये अलग अलग तरीके के इंडस्ट्रियल मटेरियल्स भी बनाता है जैसे कि फोमिंग मटेरियल्स हो गया, इंजीनियरिंग अप्लायंसेस के लिए कास्ट एलास्टोमर्स हो गए या ड्रिलिंग फ्लूइड हो गया, ऐसे कई तरीके के इंडस्ट्रियल मटेरियल से बनाता है। तो ये है इस कंपनी का पूरा बिजनेस डिटेल्स। तो इस कंपनी के बिजनेस देखने के बाद हम यहाँ पर कुछ पॉइंट्स समराइज कर सकते हैं, जैसे कि कंपनी का जो बिजनेस है वो बहुत ही ज्यादा डाइवर्सिफाइड है, यानी कंपनी अलग अलग इंडस्ट्री को केटर करता है, यानी एक तरीके का एसेंशियल मटेरियल से सप्लाई करता है जो फिनिश प्रोडक्ट्स बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और दूसरा पॉइंट ये है कि जिन इंडस्ट्री को ये केटर करता है वो डायरेक्टली इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ लिंक्ड होते हैं और अभी इंडिया का इकोनॉमी ट्रैक पे वापस आ रहा है और इकोनॉमिक ग्रोथ ज्यादा एंटिसिपेट भी की जा रही है, जिसकी वजह से मनाली पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड को भी ज्यादा फायदा पहुंचना चाहिए। तो इसके अलावा अगर आप कंपनी का प्राइस चार्ट देखेंगे तो लास्ट वन ईयर में कंपनी ने 256.76% का रिटर्न डिलीवर किया है और इस कंपनी के प्रो इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट में इसका डिफॉल्ट प्रोबेबिलिटी लो बताया जा रहा है, लेकिन क्वालिटी चेक्स और ग्रोथ स्कोर इनसफिशिएंट डेटा की वजह से अवेलेबल नहीं है। और इसका डिफॉल्ट प्रोबेबिलिटी यहाँ पर टिकर टेप लो क्यों बता रहा है उसको भी मैं आपको कुछ ही टाइम में एक्सप्लेन करूंगा। तो अगर आप इस कंपनी का शेयर प्राइस देखेंगे तो वो अराउंड 121 रुपीस के आसपास है, लेकिन वही अगर आप कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे तो वो मात्र 2158 करोड़ के आसपास है, जो कि बहुत ही छोटी कंपनी है और इसी रीजन की वजह से इस कंपनी का शेयर भी पेनी शेयर है। और इसलिए मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया था कि कंपनी के शेयर प्राइस देख के क्या कोई शेयर पेनी शेयर है या नहीं उसे डिसाइड नहीं किया जा सकता है, उसको डिसाइड करने के लिए आपको कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन देखना पड़ेगा। और उसके बाद अगर आप कंपनी का की मैट्रिसेस देखेंगे तो कंपनी का पी रेशियो 10.73 के आसपास है और ये कंपनी अराउंड 1.2% का डिविडेंड यील्ड भी देता है, यानी जो भी आप पैसा इस कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे उसके ऊपर आपको 1.2% का रिटर्न सिर्फ डिविडेंड से ही मिल जाएंगे। तो इसके बाद अगर आप कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखेंगे तो 2017 और 18 के बीच में कंपनी के नेट प्रॉफिट में 19.5 परसेंट का ग्रोथ हुआ था। 2018 और 19 के बीच में 8.3 परसेंट, 2019 और 20 के बीच में माइनस 0.9 परसेंट का नेगेटिव ग्रोथ, 2020 और 21 के बीच में 27 परसेंट, 2021 और ट्रेलिंग 12 मंथ्स के बीच में 23.6 परसेंट का ग्रोथ हुआ है। यानी अगर आप 2019 और 20 के बीच में जो 0.9 परसेंट का नेगेटिव ग्रोथ हुआ था उसको अगर आप ओवरसी करेंगे तो बाकी इसका जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छा रहा है। और उसके बाद अगर आप कंपनी का नेट प्रॉफिट देखेंगे तो 2017 और 18 के बीच में 52.6 परसेंट का ग्रोथ, 2018 और 19 के बीच में 32.8 परसेंट का ग्रोथ, एंड अगेन 2019 एंड 20 अगर आप एज एक्सेप्शन कंसिडर करेंगे तो यहाँ पर माइनस थर्टी नाइन परसेंट का नेगेटिव ग्रोथ हुआ था। और वही 2020 और 21 में ये ग्रोथ फिर से रिकवर होके और रिकवर होने के साथ साथ और ज्यादा बढ़ के 327.7% का ग्रोथ यहाँ पर हुआ था। और उसके बाद 2021 और ट्रेलिंग 12 मंथ्स के बीच में अराउंड 38.3% का ग्रोथ हुआ है। लेकिन यहाँ पर आप पूछ सकते हैं कि सेल्स ग्रोथ के कंपैरिजन में प्रॉफिट ग्रोथ इतना ज्यादा कैसे हो रहा है, और इसका जवाब है कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ रहा है, जिसकी वजह से कंपनी ज्यादा प्रॉफिट्स कमा रही है। क्योंकि 2017 में 8% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था, 2018 में 13% हो गया, 2019 में 12%, 2020 में 9%, लेकिन वही 2021 में 29% और वही ट्रेलिंग 12 मंथ्स में 32% का मार्जिन ये कंपनी कमा रहा है। और इसी रीजन की वजह से सेल्स के कंपैरिजन में कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बहुत ज्यादा है। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ और कंपनी का सेल्स ग्रोथ दोनों यहाँ पर कंसिस्टेंट है और दोनों केस में सिग्निफिकेंट ग्रोथ भी हो रहा है। तो चलिए इसके बाद कंपनी का बैलेंस शीट देखते हैं। तो बैलेंस शीट में सबसे पहले देखेंगे कंपनी का डेट। तो पांच साल पहले कंपनी के ऊपर 2.26 करोड़ का डेट बर्डन था, लेकिन तीन साल पहले ये इंक्रीज होकर 23.1 करोड़ हो गया। लेकिन अभी करंटली कंपनी का डेट फिर से रिड्यूस होकर अराउंड 14.3 करोड़ के आसपास है। और इस डेट के कंपैरिजन में कंपनी के पास 287 करोड़ की कैश इक्विवेलेंट्स है और उसके साथ साथ कंपनी के पास 70.4 करोड़ वर्थ ऑफ इन्वेंटरी भी है। यानी इस कंपनी को आप वर्चुअली डेट फ्री भी मान सकते हैं और कैश रिच भी मान सकते हैं। और इस कंपनी का अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो वो अराउंड 37.3% है और लास्ट थ्री इयर्स का एवरेज रिटर्न ऑन इक्विटी 22.8% है, जो कि बहुत बढ़िया है। और वही अगर आप इस कंपनी के कुछ नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे तो वो होगा इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न, जहां पर प्रमोटर्स के पास 44.86% की शेयर होल्डिंग है और इसमें किसी भी तरीके का शेयर प्लेज नहीं है, जो कि अच्छी बात है। लेकिन यहां पर बुरी बात क्या है, एफ I S, D I S और म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग नेग्लिजिबल है और जो पब्लिक एंड रिटेल होल्डिंग है और 54.21% उसमें भी कोई सिग्निफिकेंट शेयर होल्डिंग नहीं है, यानी किसी भी पब्लिक इन्वेस्टर के पास एक परसेंट से ज्यादा शेयर होल्डिंग नहीं है। और लास्ट सिक्स क्वार्टर्स में प्रमोटर और पब्लिक होल्डिंग में किसी भी तरीके की सिग्निफिकेंट चेंज भी नहीं हुआ है। और इसके अलावा एक और नेगेटिव पॉइंट इस कंपनी में है इसका ट्रेड रिसीवेबल्स। तो यहाँ पर ट्रेड रिसीवेबल्स क्या होते हैं उसको एक सिंपल एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आप एक चाय की दुकान चलाते हैं और आप सौ रुपए स्पेंड करके दूध, शक्कर, चाय की पत्ती और गैस लेके आते हैं और उसको इस्तेमाल करके आप चाय बनाते हैं और by end of the day आप पाँच सौ रुपए का चाय बेचते हैं और ये सौ रुपए का खर्चा हटाने के बाद आपका प्रॉफिट कितना हुआ, चार सौ रुपए हुआ। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, आपने जो पाँच सौ रुपए का चाय बेचा है उस पाँच सौ रुपए में दो सौ रुपए उधारी की चाय है, यानी लोगों ने चाय पिया है लेकिन बोला है कि पैसे अगले हफ्ते दे देंगे और ये आपके रेगुलर कस्टमर्स हैं तो इसलिए आप उनको मना भी नहीं कर पाए, तो आपने भी उधारी दे दिया है। और ये जो दो सौ रुपए है जो आपको आने हैं लेकिन अभी तक आया नहीं है, वो होता है आपका ट्रेड रिसीवेबल्स। क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में तो चार सौ रुपए का प्रॉफिट लिखा है, लेकिन एक्चुअली में आपको अभी तक सिर्फ दो सौ रुपए का प्रॉफिट ही रियलाइज हुआ है, क्योंकि अभी दो सौ रुपए का प्रॉफिट उधारी में फंसा है। तो इसी तरीके से अगर आप मनाली पेट्रोकेमिकल्स के ट्रेड रिसीवेबल्स देखेंगे तो 2016 में इसके जो ट्रेड रिसीवेबल्स थे इसके टोटल एसेट के कंपैरिजन में 18% थे, 2017 में 15.4%, 2018 में 18.2%, 2019 में 17.4%, 2020 में 16.4% और 2021 में 19.4% है। यानी आपके पास जो भी एसेट है उस एसेट में 19.4% ट्रेड रिसीवेबल्स ही है। और यूजुअली ऐसे ट्रेड रिसीवेबल्स में अगर 20% भी राइट ऑफ होते हैं या वापस लौट के नहीं आते हैं तो कंपनी का जो नेटवर्थ है वो 4% तक इरोड हो सकता है। और ये दूसरा रिस्क है जो मनाली पेट्रोकेमिकल्स में मुझे दिख रहा है, जो कि सिग्निफिकेंट रिस्क नहीं बोल सकते लेकिन रिस्क जरूर है। तो ये है इस कंपनी का बैलेंस शीट एनालिसिस। तो चलिए अभी फाइनली कंपनी के स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को डिस्कस करके डिस्कशन को कंक्लूड करते हैं, जहां पर सबसे पहले कंपनी के स्ट्रेंथ के बारे में बात करेंगे। तो कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी बढ़िया है, सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है, कंपनी का जो बिजनेस है वो डाइवर्सिफाइड है, अक्रॉस इंडस्ट्रीज में फैला है, जो कि बहुत बढ़िया है। और जिन इंडस्ट्रीज को यह कंपनी केटर करता है as a raw material provider, वो सारे इंडस्ट्रीज इकोनॉमी के साथ लिंक्ड है। यानी अगर इंडियन इकोनॉमी अच्छा करता है तो ये कंपनीज भी अच्छे करने चाहिए, जिससे ऑटोमेटिकली मनाली पेट्रोकेमिकल्स को भी फायदा पहुंचना चाहिए। एंड मोर ओवर ये कंपनी डेट फ्री है और कैश रिच भी है, जो कि इसका सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। तो ये है इस कंपनी के स्ट्रेंथ। और वही अगर आप इस कंपनी के वीकनेसेस के बारे में बात करेंगे तो रिसीवेबल्स इस कंपनी का एक वीकनेस है, जहां पर टोटल एसेट के कंपैरिजन में 19.4% एसेट रिसीवेबल्स में ही है, जिसमें अगर 20% भी राइट ऑफ होता है तो अराउंड 4% की एसेट रिडक्शन का रिस्क आता है, जो कि सिग्निफिकेंट नहीं है बल्कि रिस्क जरूर है। और इसका दूसरा वीकनेस है इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, जहां पर एफआईएस और डीआईएस का बहुत ही मिनिमल प्रेजेंस है, जो कि नेग्लिजिबल भी आप बोल सकते हैं। और उसके साथ साथ पब्लिक शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी ऐसा कोई स्ट्रॉन्ग शेयर होल्डर नहीं है जिसके पास more than one percent of the company हो। तो इन्हें छोड़ के मुझे कोई और वीकनेसेस इस कंपनी में नजर नहीं आ रहा है। लेकिन आपको क्या लगता है कि इस कंपनी के स्ट्रेंथ के कंपैरिजन में वीकनेस ज्यादा है या वीकनेस के कंपैरिजन में स्ट्रेंथ ज्यादा है, उसको कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। और आज की वीडियो में मैंने आपको एक कंप्लीट व्यू देने की कोशिश की है कि Penny Stocks के साथ कैसे डील करते हैं और उसके साथ साथ Penny Stocks को चूज करने के पीछे का लॉजिक क्या होना चाहिए। और अगर आप ऐसे ही Penny Stocks के ऊपर और ज्यादा वीडियो देखना चाहते हैं तो उसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर ज्यादा कमेंट्स आएंगे तो हम ये जो पेनी स्टॉक का जो डिस्कशन है उसको आगे भी जारी रखेंगे।